Excel में दोस्तों school fee मेंटेन करने के लिए ना ये सिंपल सी सीट मैंने बनाई है जिसमें आप बड़ी आसानी से school fee मेंटेन कर सकते हो और इसको बनाना बहुत आसान है। इसके लिए कोई एडवांस स्किल की हमें ज़रूरत नहीं है। अगर आप Excel में बिगनर हो तो भी इस सीट को आप बड़ी आसानी से बना सकते हो और यहाँ पे, अ, स्कूल कॉलेज फी आसानी से मेंटेन कर सकते हो। इसको बनाएंगे कैसे, स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में आपको सीखना है। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. सबसे पहले ना आपको क्लिक करना है बी सिक्स सेल पे। यहां से अपनी हेडिंग्स टाइप करनी आपको शुरू कर देनी है। मेरे केस में मैंने टाइप किया है roll number, name, father name, phone और क्लास। आपके केस में जो भी बेसिक इंफॉर्मेशन हो वो हेडिंग्स यहाँ पे आप टाइप कर लेना। इसके बाद एक सेल खाली आपको छोड़ना है। यहाँ पे आएगा fee structure, total fee, monthly fee. इसके बाद यहाँ पे मंथ्स हम टाइप करेंगे। तो यहाँ पे मंथ स्टार्ट होंगे अप्रैल से, तो मैंने टाइप किया ए पी आर शॉर्ट में। इसके बाद यहाँ से मंथ्स को ड्रैग एंड ड्रॉप हम कर लेंगे, कहाँ तक, मार्च तक, आ, मार्च, ठीक है। अप्रैल को हम हटा देंगे यहाँ से और इन सेल्स को हम करेंगे सिलेक्ट और इनकी विड्थ थोड़ी सी हम कम कर देंगे इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे आगे जाएंगे, एक सेल खाली छोड़ेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे पेड मंथ्स, पेड मंथ्स, कितने मंथ्स की फी हमारे पास आ गई है। यहाँ पे हम टाइप करेंगे रिमेनिंग मंथ्स, मैंने शॉर्ट में टाइप कर दिया आर ई एम मंथ्स, ठीक है। यहाँ पे हम टाइप करेंगे डिपॉजिट, डिपॉजिट फी और यहाँ पे हम टाइप करेंगे बैलेंस, ठीक है। इनकी विड्थ हम सेट कर लेंगे आ, इस तरह से, थोड़ी सी कम कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हो गया, हो गया बैलेंस, ठीक है। ये जो हेडिंग्स है सारी इनको हम करेंगे सिलेक्ट और होम टैब पे जाके इनको कोई भी फिल कलर से हाईलाइट कर देंगे, बोल्ड कर दिया, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, रोल नंबर की जो विड्थ है इसको थोड़ा सा कम कर लेंगे, क्लास की विड्थ को थोड़ा सा कम कर लेंगे और नेम, फादर नेम और फ़ोन इनकी जो विड्थ है इनको थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा कर देंगे इस तरह से। ये जो अब एक काम कर लीजिए, आप फॉर्मेट आप जहां तक लेना चाहते हो वहां तक रेंज सेलेक्ट कर लीजिए। होम टैब पे जाइए, यहाँ से बॉर्डर आपको लगाना है। बॉर्डर हम लाइट कलर का लगाएंगे, डार्क ब्लैक कलर का नहीं लगाएंगे। लाइन कलर पे जाएंगे, यहाँ से कोई भी लाइट कलर आप कर लीजिए सिलेक्ट, मैंने ये वाला ले लिया। इसके बाद हम करेंगे क्या, यहाँ पे एस्केप की प्रेस करेंगे, होम टैब पे जाएंगे, और यहाँ से ऑल बॉर्डर पे कर देंगे क्लिक, तो बॉर्डर लग गया, ठीक है। ये जो खाली सेल हमने लिया था, ये पूरा कॉलम जहां तक हमारा फॉर्मेट है इसको करेंगे सिलेक्ट, होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पे ब्लैक कलर फिल कर देंगे। टोटल फी और मंथली फी इनको भी करेंगे सिलेक्ट और यहाँ पे भी ब्लैक कलर हम फिल कर देंगे, फॉन्ट कलर वाइट कर देंगे, हो गया। और ये जो कॉलम है इसकी जो विड्थ है इसको हम कम कर देंगे इस तरह से, ठीक है। इसके बाद यहाँ से ये रेंज हम करेंगे सिलेक्ट, होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पे हल्का सा कोई फॉर्मेट लगा देंगे इस तरह से, ये लगा दिया। इसी तरह हम आगे जाएंगे और ये जो खाली कॉलम हमने लिया था इसको भी करेंगे सिलेक्ट, होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पे ब्लैक कलर फिल कर देंगे और इसकी जो विड्थ है इसको हम कम कर देंगे इस तरह से। इनको हम करेंगे सिलेक्ट, यहाँ पे भी हम वही काम करेंगे, black colour fill, font colour white, ठीक है। इतना काम हो गया। अब यहाँ पे हमें बेसिक इन्फॉर्मेशन टाइप करनी है तो मैं टाइप नहीं करूँगा, मैं क्या करूँगा यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने ये इन्फॉर्मेशन यहाँ से कॉपी की, कंट्रोल सी, और यहाँ पे जाके मैंने इसको कर दिया पेस्ट, कंट्रोल वी, ठीक है। और ये जो एक्स्ट्रा, अ, रिकॉर्ड है इनको मैंने कर दिया यहाँ से डिलीट, ठीक है, इस तरह से। अभी यहाँ पे टेंथ क्लास के लिए हम जो है, अ, सीट बना रहे हैं, तो यहाँ पे क्लास में मैंने टाइप कर दिया टेन और इसको पकड़ के नीचे तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे हमें टोटल फी टाइप करनी है। क्लास टेन की टोटल फी कितनी है, मान लीजिए बीस हज़ार है, ठीक है, यहाँ पे बीस हज़ार। इसके बाद यहाँ पे मंथली फी कैसे निकलेगी, इक्वल करके टोटल फी को हम डिवाइड कर देंगे कितने से, ट्वेल्व से, एंटर प्रेस कर देंगे, यहाँ पे मंथली फी निकल के आ गई है। रेंज को करेंगे सिलेक्ट और इन दोनों को नीचे तक ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे, राइट क्लिक करेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए ये सीरीज फिल हो गई है, हमें सीरीज फिल नहीं करनी है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, कॉपी सेल पे क्लिक कर देना है, तो सेम टू सेम वैल्यू नीचे फिल हो गई है। राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल पे जाना है और यहाँ नंबर पे क्लिक करना है। ये जो डेसिमल प्लेसेस हैं इसको कर देना है जीरो और यहाँ थाउजेंड सेपरेटर पे टिक लगा देना है, ओके कर देना है। तो ये देखिए अमाउंट इस तरह से दिखाई देगा। अभी मेरे केस में क्या है कि जो फी है, टोटल फी वो सभी के लिए सेम है। आपके केस में ये अलग-अलग स्टूडेंट्स के लिए अलग-अलग भी हो सकती है, तो वो आप यहाँ पे टाइप कर देना, मंथली फी ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगी। अब यहाँ पे बात आती है कि आप यहाँ पे मंथ्स में कैसे मार्क करोगे कि किस मंथ की जो फी है वो आपके पास आ गई है। तो आपको एक काम करना है, ये रेंज कर लेनी है सिलेक्ट, होम टैब पे जाना है, यहाँ से फॉन्ट को ओपन करना है, सबसे नीचे जाना है, यहाँ पे आपको मिलेगा विंगडिंग्स टू, ये आप फॉन्ट यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। अब यहाँ पे क्या होगा, आप जैसे ही अपर केस में पी टाइप करोगे तो यहाँ पे टिक मार्क आ जाएगा। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे अपर केस में पी आप टाइप करोगे तो यहाँ पे टिक मार्क आ जाएगा। इससे आप मार्क कर सकते हो इस मंथ में जो स्टूडेंट की फी है वो आपके पास आ गई है, ठीक है।
अब यहाँ पे हमें आगे का काम करना है, पेड मंथ्स, कितने मंथ्स की फी हमारे पास आ गई है ये कैसे काउंट करेंगे, इक्वल करके यहाँ पे काउंट इफ का फॉर्मूला हम लगा देंगे, ब्रैकेट ओपन। अब क्या करेंगे, इसमें एक रेंज हम दे देंगे, मंथ्स की रेंज दे दी। इसमें हमें क्या काउंट करना है, इसमें हमें काउंट करना है कि पी कितने सेल्स में लिखा हुआ है, अपर केस में पी। एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे देखिए टू मंथ्स में पी लिखा हुआ है, इसका मतलब जो पहला स्टूडेंट है इसकी दो मंथ्स की फी हमारे पास आ गई है। रिमेनिंग मंथ्स, कितने मंथ्स की फी बची है ये कैसे निकालेंगे, इसके लिए तो सिंपल सा फॉर्मूला है काउंट ब्लैंक। काउंट ब्लैंक इसमें हम ये रेंज दे देंगे, इस रेंज में जितने सेल खाली हैं इसका मतलब उतने मंथ्स की पेमेंट, उतने मंथ्स की फी हमारे पास नहीं आई है, बची हुई है। तो इस तरह से यहाँ पे रिमेनिंग मंथ्स काउंट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आएगा डिपॉजिट फी, कितनी फी डिपॉजिट हो गई है, इक्वल करके paid months multiply by monthly fee, है ना। सिंपल सा फंडा है कि कितने मंथ्स की जो फी हमारे पास आ गई है और एक मंथ की फी कितनी है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे डिपो, डिपॉजिट फी इतनी आ गई है। बैलेंस क्या बचा हुआ है, इक्वल करके रिमेनिंग मंथ्स, कितने महीने की जो फी बची हुई है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे पर मंथ की फी से, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे बैलेंस आ गया। इसको पकड़ के नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे इस तरह से। इन दोनों रेंजेज को हम करेंगे सिलेक्ट, राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाएंगे, नंबर पे जाएंगे, डेसिमल को कर देंगे जीरो और थाउजेंड सेपरेटर पे टिक लगा देंगे, ओके कर देंगे तो यहाँ पे अमाउंट देखिए सही तरीके से आपको दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पे काम हो गया है। अब यहाँ पे आप एंट्री करोगे, पी टाइप करोगे तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे सारी कैलकुलेशन हो रही है। समझ आ गया इतना? तो बस इस तरह से आपको ये सीट मेंटेन करनी है। हमारा काम हो गया है। आप इसकी जो विड्थ है यहाँ से थोड़ा बहुत सेट कर लीजिए, रोल नंबर हो गया, नेम की विड्थ कम कर लीजिए, ठीक है, ज़रूरत के हिसाब से थोड़ी थोड़ी इनको सेट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे आ, आगे तो हमें यहाँ पे ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आ, ये तो हम कम नहीं कर सकते, ठीक है ना, इस तरह से। तो सीट का साइज़ जो है वो थोड़ा बहुत एडजस्ट आप कर सकते हो, इतना हो गया बहुत है, ठीक है। यहाँ से इसको ऐसे कर दीजिए, ग्रिड लाइंस को बेशक आप हाइड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये काम करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे बी टू सेल पे क्लिक करना है आपको और यहाँ तक जहाँ तक आपका डाटा जा रहा है ना वहाँ तक आपको ये दो रो करनी है सिलेक्ट, तीन कर लीजिए, ठीक है, तीन। होम पे जाएंगे, यहाँ पे कोई भी कलर आप फिल कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे मैंने सिंपल सा ये कलर फिल कर दिया, ठीक है। पहले इन सेल्स में मैंने क्या किया, यहाँ पे होम पे जाके इनमें मैंने कर दिया ब्लैक कलर फिल, ठीक है, और यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट किया और इसके नीचे हमें बॉर्डर लगाना है। होम पे जाएंगे और यहाँ से बॉर्डर का कलर हम ब्लैक सेट कर देंगे वापस, तो ये ब्लैक हमने सेट कर दिया और बॉर्डर ओपन करेंगे, बॉटम।
बॉटम डबल बॉर्डर, इस पे हम कर देंगे क्लिक, तो यहाँ पे नीचे बॉर्डर लग गया है। अब यहाँ पे हमें मेन्यू क्रिएट करना होगा। अभी ये एक क्लास के लिए हमने यहाँ पे सीट बनाई है, आप यहाँ पे मेन्यू क्रिएट कर सकते हो टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ जो भी है। तो अभी हम करेंगे क्या, इंसर्ट टैब पे जाएंगे, यहाँ पे तीन बटन बना लेंगे। इंसर्ट पे जाके, इलस्ट्रेशंस पे जाके शेप में जाएंगे और यहाँ से सिंपल ये वाली शेप रेक्टेंगल राउंडेड कॉर्नर, ये वाली शेप हम यहाँ से उठाएंगे और इसको यहाँ पे हम कर देंगे ड्रैग, इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप, ठीक है। यहाँ पे हम टाइप कर देंगे क्लास टेन, कंट्रोल ए से सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से फॉन्ट साइज हम सेट कर लेंगे, ठीक है। कंट्रोल ई से सेंटर में कर देंगे शेप के। तो ये हमारी पहली शेप आ गई है। इस पर क्लिक किया, कंट्रोल की प्रेस की और लाइन पे क्लिक करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, तो दूसरी शेप भी आ गई है। इसको हम थोड़ा सा सेट कर लेंगे और इसी तरह से यहाँ पे एक और हम बना देते हैं। कितनी भी आप यहाँ पे शेप ले सकते हो और कितनी भी क्लासेस के लिए आप ये सीट यहाँ पे मेंटेन कर सकते हो। यहाँ पे अभी मैंने क्या किया, टेन को हटा के यहाँ पे टाइप कर दिया इलेवन और यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने ट्वेल्व, ठीक है। इसके बाद ग्रिड लाइंस को आप हाइड कर सकते हो, व्यू पे जाके ग्रिड लाइंस आप हाइड कर सकते हो। ये देखिए सीट अच्छी लगेगी आपको, है ना। और नीचे अगर आपका डाटा और भी ज़्यादा होता है तो पकड़ के नीचे इसको आप नीचे खींच लेना इस तरह से, तो ये फॉर्मेट नीचे भी आ जाएगा। अब देखिए करेंगे क्या, हम इस सीट की तीन डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करेंगे। तो सीट पे जाके राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम करेंगे मूव और कॉपी, क्रिएट ए कॉपी पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। एक कॉपी इसकी ये आ गई, एक और कर लेते हैं। तो यहाँ पे मूव और कॉपी पे क्लिक करके क्रिएट अ कॉपी, ओके, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी क्लास टेन। यहाँ पे हम इसको रीनेम कर देते हैं क्लास टेन और यहाँ इसको कर देते हैं क्लास इलेवन, ठीक है। और यहाँ इसको रीनेम कर देते हैं क्लास ट्वेल्व, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे सीट्स ऐड कर ली हैं, क्लास टेन पे हम आए। अब हम करेंगे क्या, इन बटन्स को, इन शेप्स को हाइपरलिंक से सेट कर देंगे। अभी हम क्लास टेन पे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा एक व्यू सेट कर देंगे कि इन बटन्स पे हमें ये पता चल जाए कि अभी हम कौन सी क्लास पे हैं, कौन सी क्लास की सीट पे हैं। तो ये क्लास टेन पे मैंने क्लिक किया, फॉर्मेट पे जाएंगे और इसका कलर मैंने ये वाला सेट कर दिया, वाइट वाला, ठीक है। और यहाँ पे आप देखिए इसका जो फॉन्ट कलर है वो ब्लैक हो गया है। तो अभी इससे हमें ये पता चल रहा है कि अभी ये क्लास टेन की सीट हमने ओपन कर रखी है। क्लास यहाँ पे हमें कोई चेंज नहीं करना है। अब हम करेंगे क्या, इनको लिंक कर देंगे। तो क्लास इलेवन पे मैंने क्लिक किया, राइट क्लिक, लिंक, और यहाँ पे प्लेसेस इन दिस डॉक्यूमेंट इस पे क्लिक करना है और क्लास इलेवन पे क्लिक करके आपको ओके कर देना है। इसी तरह आपको क्लास ट्वेल्व वाली शेप पे क्लिक करना है, लिंक, और यहाँ से क्लास ट्वेल्व आपको सेलेक्ट करके ओके कर देना है। तो अब देखिए यहाँ पे जैसे क्लास 11 पे क्लिक करूंगा तो क्लास 11 की सीट पे हम आ गए हैं। अब यहाँ पे हम करेंगे क्या, इस पे हम क्लिक करेंगे फिर से और इसको हम करेंगे क्या, फॉर्मेट पे जाके यहाँ से इस कलर से हम सेट कर देंगे। अभी हमें पता चल गया कि हम क्लास 10 पे आ गए हैं, मतलब क्लास 11 पे आ गए हैं। क्लास 10 पे हम जाएंगे, लिंक पे क्लिक करेंगे, इस शेप पे हम क्लास 10 वाली सीट को लिंक कर देंगे और यहाँ क्लास 12 वाली शेप पे हम करेंगे क्या, क्लास 12 वाली सीट को लिंक कर देंगे। हो गया काम। क्लास 10 पे हम गए, ये देखिए क्लास 10 का डाटा आ गया है। यहाँ पे जो भी डाटा आपने मेंटेन कर रखा वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। क्लास 11 पे आप जाओगे तो यहाँ पे जो डाटा आपने मेंटेन कर रखा है वो दिखाई देगा। अभी मेरे केस में डाटा सेम ही है, ठीक है, मेरे केस में यहाँ पे डाटा मैंने सेम ही ले रखा है तो वो आप देख लेना। क्लास 12 पे जाओगे तो यहाँ पे क्लास 12 पे हम आ गए और यहाँ पे क्लास 12 का डाटा आपको दिखाई देगा। कंट्रोल के साथ यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लास 12 को और फॉर्मेट पे जाके ये वाला फॉर्मेट हम यहाँ से लगा देंगे, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, लिंक कर देंगे इनको, क्लास 11 से मैंने इसको लिंक कर दिया, इसको हम लिंक कर देंगे क्लास 10 से, ठीक है। तो बस ये लिंकिंग आपको सेट करनी है एक बार, इसके बाद हमारा काम कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे जो डाटा मेंटेन किया होगा वो सारा आपको दिखाई देगा। यहाँ पे कोई मैक्रो नहीं है, कुछ भी नहीं है, बहुत बेसिक सी ये सीट है। इसके बाद एक एडवांस सीट मैं आप, आपके लिए लेके आऊंगा बहुत जल्दी, जिसमें बहुत कुछ आपको एडवांस सीखने को मिलेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देखिए, जैसे ही हमने यहाँ पे टिक लगाया तो यहाँ पे टिक आ गया, पी लिखा, यहाँ पे अपर केस में मैंने पी टाइप किया तो टिक आ गया। हम ये चाहते हैं कि जैसे यहाँ पे टिक लगे तो सेल भी हाईलाइट हो जाए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, रेंज कर लेनी है सिलेक्ट और होम टैब पे जाना है, कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाना है, highlight cell rule, text that contain, और यहाँ पे आपको टाइप कर देना है अपर केस में पी। इसके बाद यहाँ से कोई भी फॉर्मेट आप ले सकते हो, कौन सा फॉर्मेट आपको यहाँ पे दिखाना है, ये देखिए यहाँ पे फॉर्मेट आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए, ठीक है। और कस्टम फॉर्मेट भी आप लगा सकते हो, जो भी आपको लगाना है वो आप देख लीजिए। तो मैंने ये ले लिया, ओके कर दिया। आप यहाँ पे देखिए क्या होगा, जैसे ही आप यहाँ पे पी टाइप करोगे मार्क लग जाएगा और आपको पता चलता रहेगा कि कहाँ तक जो है एंट्री हो रखी है, ठीक है ना। बाकी कैलकुलेशन यहाँ पे ऑटोमेटिक आपकी सही होती रहेंगी। अच्छा, यहाँ इस सीट में ना आप केवल मंथ्स को मार्क कर सकते हो इस तरीके से। डेट मेंटेन यहाँ पे नहीं होगी कि किस डेट को फी सबमिट की। अगर आपको डेट मेंटेन करनी है तो इसके लिए आप एक काम कर लेना, एक अलग से सीट ऐड कर लेना और यहाँ पे आपको एक सिंपल सी सीट बना लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं यहाँ पे आ गया, यहाँ पे कंट्रोल we से मैंने ये हेडिंग्स पेस्ट कर दी, roll number, name, father name, phone, class, और यहाँ पे आ जाएगा अमाउंट या फी, यहाँ पे आ जाएगी डेट। ये सभी क्लासेस के लिए कॉमन सीट रहेगी जहाँ पे आप स्टूडेंट का रोल नंबर लिखोगे, नेम, फादर का नेम, फोन, क्लास, कितनी फी डिपॉजिट की, और यहाँ पे किस डेट को डिपॉजिट की। तो ये एक सीट आप यहाँ पे बना सकते हो जिसमें आप सभी क्लासेस के लिए एंट्री नॉर्मल करके रख सकते हो, ठीक है ना। बाकी यहाँ पे तो ये इस तरह से मेंटेन होगी दोस्तों। ये सीट आप डाउनलोड भी कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया दोस्तों। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना, मेरी हेल्प कर देना थोड़ी सी। और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, सब्सक्राइब कर लो यार, बहुत कुछ यहाँ पे नया नया सीखने को मिलता रहता है आपको। मिलता हूँ अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।